Hello my dear lovely students, welcome back to my channel Shubham lecturer. आपने दो लाइन तो सुनी ही होगी, बाकी सब सपने होते हैं और अपने तो अपने होते हैं। आज की जो ये कहानी है कुछ इसी से रिलेटेड है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे class twelve Hindi की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कहानी जो कि है Bahadur kahani. गानों में आपने सुना होगा, दिल की सुर्ख दीवारों पे बस याद ही रह जाती है, बाकी सब सपने होते हैं और अपने तो अपने होते हैं। ठीक है, ये सही भी है। तो आज हम Bahadur kahani को पढ़ेंगे। ये ना सिर्फ एक कहानी है बल्कि आपको ये हिंदी में पांच नंबर देकर जाएगी, क्योंकि Bahadur kahani आपके हिंदी में पांच नंबर की पूछी जाती है। तो मैं आपको एक कहानी की तरह समझाऊंगा ताकि आपको बहुत अच्छे से ये कहानी याद हो जाए और आप जाकर बोर्ड एग्जाम में लिख सके। वैसे ये जो टॉपिक होता है ये एकदम फिक्स होता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम Bahadur kahani का सारांश पढ़ेंगे, ठीक है। पांच नंबर बिल्कुल पक्का कर लो भैया, ये कहानी सुनकर आपको बहुत मजा आएगा। थोड़ी सी इमोशनल भी है तो अपने फीलिंग्स को कंट्रोल में रखना, ठीक है। तो देखिए, कोई भी कहानी होती है उसमें पात्र होते हैं। पात्र का मतलब जब लोग होंगे तभी तो कहानी बनेगी। तो इसमें दो लोग हैं, एक तो आपके बहादुर भैया हैं। ये बहादुर जो है ये बारह से तेरह साल का एक लड़का है जो नेपाल से आया है। इसकी माताजी जो है इसके साथ दुर्व्यवहार करती थी, इसको मारती पीटती थी, इसीलिए ये अपना घर छोड़कर शहर चला आता है। दूसरी है निर्मला। निर्मला जो है ये लेखक की पत्नी है, ठीक है, निर्मला। और ये जो है इसको एक नौकर की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये देखती है कि हमारे रिश्तेदार में बहुत अच्छे अच्छे नौकर हैं, घर का काम लोग नहीं करते, सारे काम नौकर करते हैं। तो ये भी सोचती है हम किसी से कम है क्या, मारे छोरियां किन्हीं छोरों से कम है के। तो निर्मला जी जो है ये सोचती है एक नौकर रख लिया जाए। तो बहादुर भैया घर छोड़कर जाते हैं, निर्मला और बहादुर की मुलाकात होती है। निर्मला जी बहादुर को नौकरी पर रख लेते हैं। पहले तो बहादुर को बहुत प्यार करते हैं और लल्ला मुन्ना, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है, धीरे धीरे उसके साथ दुर्व्यवहार करने लगती हैं। अब देखिए, पहले ही मैं कहानी बता दूंगा तो आप पढ़ेंगे क्या। तो चलिए कहानी को समझते हैं। इस वीडियो को आप लोग लाइक कर लेना अगर ऐसे ही आप सारी कहानियों को चाहते हैं तो। तो Bahadur kahani जो है भैया ये बारह से तेरह साल के एक लड़का है नेपाल का, उसी से रिलेटेड है और इसके लेखक है अमरकांत जी। तो देखो पहले समझो, बहादुर अमरकांत जी द्वारा लिखी कहानी बहादुर एक मध्यम वर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। मतलब अमरकांत जी द्वारा लिखी जो Bahadur kahani है ये एक मध्यम वर्गीय परिवार, इसका मतलब मिडिल क्लास फैमिली। अब आप सबको मिडिल क्लास पता होगा लेकिन मध्यम वर्गीय नहीं पता होगा। <laughs> यानी कि हम लोग धीरे धीरे अंग्रेज होते जा रहे हैं। मैं हो भी चुका हूं अस्सी परसेंट, आप भी हो गए होंगे, ठीक है। तो अति कटु व्यवहार, मध्यम वर्गीय परिवार में नौकर के साथ परिवारजनों द्वारा किए गए अत्यधिक कटु व्यवहार की कहानी है। यानी कि यह कहानी इसी पर डिपेंड है कि एक मध्यम वर्गीय परिवार के जो लोग हैं वो नौकर के साथ दुर्व्यवहार करते हैं, ठीक है। इसी से रिलेटेड ये कहानी है। लेखक ने स्वयं को कहानी का पात्र बनाते हुए, जो लेखक है अमरकांत जी, ये भी कहानी के ही पात्र हैं। कौन है ये? ये निर्मला के पति देव हैं, हस्बैंड जिसको कहते हैं, हैंड पंप नहीं, ठीक है। तो खुद को कहानी का पात्र बनाते हुए कहानी की आत्मकथात्मक रूप से रचना की है। मतलब अमरकांत जी ने खुद को निर्मला के पति के रूप में खुद को उस घर में जोड़ा है और इस कहानी की रचना की है, ठीक है। जो निर्मला है जो कि बहादुर को अपने यहां नौकरी पर रख लेती हैं, फिर बहादुर के साथ पहले बहुत अच्छा व्यवहार करती है, बाद में उसके साथ दुर्व्यवहार होता है। लेकिन बहादुर ये सिर्फ ना तो नाम से ही नहीं बहादुर है, ये बहादुर था भी, ठीक है। ये मानवीय संवेदनाओं का भूखा भले ही था, लेकिन ये बहादुर लड़का था। जैसे हम हैं और आप हैं, हमारा तो पता नहीं, ठीक है। तो ये तो था कि आखिर Bahadur kahani किसने लिखा है और पात्र कौन कौन है, ठीक है। तीसरी चीज अब देखिए, यहां से आपकी कहानी का सारांश शुरू होता है। देखो, अपने से संपन्न रिश्तेदारों के घर नौकर द्वारा जुटाई गई सुविधा एवं शान को देखकर लेखक की पत्नी निर्मला स्वयं भी एक नौकर रखना चाहती हैं। सबसे पहले होता क्या है कि जो निर्मला जी हैं, लेखक की पत्नी, लेखक अमरकांत जी ने खुद को निर्मला के पति के रूप में खुद को इस कहानी का पात्र बनाया है, ठीक है। तो अपने से संपन्न रिश्तेदारों के घर नौकर द्वारा जुटाई गई सुविधा एवं शान को देखकर लेखक की पत्नी निर्मला स्वयं भी एक नौकर रखना चाहती है। मतलब जो निर्मला जी है वो अपने रिश्तेदारों के यहां देखती है कि नौकर है, काफी शान शौकत है उनके यहां, नौकर घर का सारा काम करता है, तो निर्मला जी भी सोचती है क्यों ना हम भी एक नौकर रख लें, मजा आ जाएगा भाई, काम भी नहीं करना पड़ेगा, आराम से बैठेंगे, काम खत्म, ठीक है। लेकिन फिर देखिए, ये तो पहला कंडीशन हो गया। दूसरा देखिए, बहादुर नेपाल का बारह से तेरह साल का लड़का है जो अपनी मां के दुर्व्यवहार से तंग आकर घर छोड़कर शहर चला आता है और निर्मला के परिवार में नौकर रख लिया जाता है। यानी कि बहादुर जो है ये नेपाल का बारह से तेरह साल का लड़का होता है जो अपने माता जी के दुर्व्यवहार से तंग आकर शहर चला आता है। जब आप लोग कहेंगे सर किसी की माता जी अपने बच्चे के साथ दुर्व्यवहार कैसे कर सकती है? देखो, माता जी बहादुर को उसके कुछ फायदे के लिए ही पीटती होंगी, बेटा पढ़ ले, बेटा ये कर ले, ठीक है। लेकिन बहादुर को अच्छा नहीं लगा होगा, वो घर छोड़ के चला आया। गलती किसकी है हमें नहीं पता भैया, किसने घर छोड़ा, क्यों छोड़ा, ठीक है। तो बहादुर बारह से तेरह साल का नेपाल का लड़का जो अपनी मां के दुर्व्यवहार से तंग आकर घर छोड़कर चला आता है। सबसे पहले यह समझ लीजिए कि कोई भी ऐसी मां नहीं है जो अपने बच्चे के साथ दुर्व्यवहार करेगी, और करेगी भी तो उसके फायदे के लिए ही करेगी, कुछ गलती किया होगा तभी वो मारेगी पीटेगी, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन बहादुर को अच्छा नहीं लगा होगा, लड़का था, वो घर छोड़कर चला आया। बाद में आखिर उसको पछतावा हुआ और उसको यह सोचना पड़ा भैया कि अपने तो अपने होते हैं, मैंने पहले ही आपको बताया, अभी मैं बताऊंगा। तो ये दोनों समझ में आया, मतलब निर्मला को एक नौकर की जरूरत थी और बहादुर जो है अपने माता के दुर्व्यवहार से तंग आकर शहर चला आया। अभी दोनों की मुलाकात होगी। देखो आगे बढ़ते हैं, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट है। अब देखो निर्मला और उसका परिवार बहादुर के प्रति, अब देखिए क्या होता है, एक लाइन यहां पे ड्रॉप है, मतलब जो है ये देखिए शहर चलाता है और निर्मला के परिवार में नौकर रख लिया जाता है। दोनों की मुलाकात हुई, निर्मला ने बहादुर को एज अ नौकर अपने घर में रख लिया। अब आगे देखो, निर्मला और उसका परिवार बहादुर के प्रति पहले तो अच्छा व्यवहार करते हैं, परंतु धीरे धीरे कठोरता बरतने लगते हैं। यानी कि निर्मला और उसके फैमिली वाले जो हैं पहले तो बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं, अरे बहादुर बेटा बेटा कहते हैं उसको, और भी जो कुछ होगा सरनेम कहते होंगे। पहले बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं, प्यार से रखते हैं कि अरे यार सारा काम हमारा कर रहा है, इसको प्यार से रखो, ठीक है, खिलाओ पिलाओ। पहले तो बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं, फिर धीरे धीरे कठोरता बरतने लगते हैं। फिर उसमें होता क्या है, देखो वो घर का सारा कार्य करता है, बहादुर घर का सारा काम करता है, इसके बावजूद उसके साथ गाली गलौज से मारपीट तक की नौबत आ जाती है। बहादुर घर का सब काम करता है, वो नौकर है, फिर भी इसके बावजूद भी उसके गाली गलौज, उसके साथ गाली गलौज किया जाता है, उसको मारा पीटा जाता है। देखो अब बहादुर सोच रहा होगा यार जो मम्मी हमारी मारती थी हमारे फायदे के लिए मारती थी, आज उनको छोड़कर मैं यहां पे आया और ये हमें मार पीट रहे हैं, जबकि इनका कोई हक मुझ पर नहीं है। अब वो सोच रहा होगा भैया अपने तो अपने होते हैं, मम्मी भले ही मारती थी लेकिन उसका जो मार होता था वो प्यार भरा होता था, मतलब दो वक्त का भोजन तो देती थी वो, बिना खाए नहीं सोने देती थी रात में, वो कहती थी बिना खाना खाए नहीं सोना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, उसके साथ गाली गलौज की गई, मारपीट की गई, चलो इतना ठीक था, थोड़ा बहुत सबके यहां होता रहता है। लेकिन फिर क्या हुआ, झूठी चोरी का इल्जाम लगाकर उसे अपमानित किया जाता है और पीटा जाता है। सबसे गलत काम, जो काम हमने गलत नहीं किया है अगर उसका मुझ पर ब्लेम लगाया जाएगा तो बहुत बुरा लगता है दिल से, ये ध्यान रखिएगा, आपने भी फील किया होगा। तो फिर क्या होता है, वो झूठी चोरी का इल्जाम उस पर लगाया जाता है और उसे फिर से मारा जाता है। अब इतना कुछ टॉर्चर करने के बाद बताइए घर में कौन रहेगा? रहेगा कोई? कोई नहीं रहेगा भैया, वो चला जाएगा छोड़ के। तुम्हारा अपना उसका बेटा थोड़ी ना है, दूसरे का बेटा है वो। अब परिवार देखो, अंततः बहादुर घर छोड़कर चला जाता है। बहादुर जो है वो घर छोड़ के चला जाता है। भाई पहले अच्छा व्यवहार किया गया, बाद में मारा पीटा गया, गाली गलौज की गई, मार पीट की गई, इतना ही नहीं उसके साथ चोरी का इल्जाम लगाया गया, तो बहादुर घर छोड़कर चला गया, काम खत्म।
ठीक है, ना रहेगी बांस ना बजेगी बांसुरी। अब देखिए, अब परिवार के सभी सदस्य उसे ढूंढते हैं। जब बहादुर घर छोड़ के चला गया तो सारे सदस्य उसको चिराग लेके ढूंढते हैं, ठीक है, चिराग लेके नहीं लेकिन ढूंढते, क्योंकि उसके कारण सब आराम के आदी हो चुके थे। बहादुर घर का सारा काम करता था, अब घर वाले सारे आराम के आदी हो चुके थे, बहादुर चला गया, अब काम कौन करेगा बताओ, कौन करेगा? अब वो लोग उसको ढूंढने लगते हैं। लेकिन अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और लिखिए, अस्सी शब्दों में लिखना होता है, थोड़ा ध्यान से लिखिएगा। बहादुर की उपयोगिता देखकर सभी अब अपना घरेलू कार्य करने से घबराते हैं। बहादुर के घर छोड़ जाने पर वे सभी पश्चाताप करते हैं तथा अच्छा व्यवहार करने की सोचते हैं। मतलब बहादुर की उपयोगिता देख देखकर अब जो है अपना घरेलू काम करने से सभी लोग घबराते हैं, निर्मला और उसके फैमिली वाले, ठीक है। बहादुर के घर छोड़ जाने पर वे सभी पश्चाताप करते हैं, उन्हें पश्चाताप होता है कि यार ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, नहीं मारना चाहिए था, ठीक है। देखो, आदमी की कीमत तब पता चलती है जब तक आदमी तुम्हारे पास रहेगा उसकी कोई कीमत नहीं है, जब वो चला जाएगा एक दिन तब उसकी कीमत आपको असली पता चलेगी। किसी को टॉर्चर मत करो, किसी को मत सचाओ फताओ, जो जो करना चाहता है उसको करने दो, ठीक है। Don't torture anyone, किसी को टॉर्चर नहीं करना चाहिए, उसकी वैल्यू तब पता चलेगी जब वो चली जाएगी, ठीक है। आगे देखिए, परंतु अब पछताए, देखो परंतु अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब पछताए का होए जब चिड़िया चुग गई खेत। बहादुर में सहनशीलता और स्वाभिमान की भावना कूट कूट कर भरी हुई है। बहादुर जो है इसमें सहनशीलता, ये सहता रहा सहता रहा, इसको गाली गलौज दिया गया तब तक ये सहता रहा, मारपीट तक किया गया तब भी ये सहता रहा, लेकिन जब झूठी चोरी का इल्जाम लगाया गया इससे रहा नहीं गया और चला गया छोड़कर। इसमें सहनशीलता और स्वाभिमान की भावना कूट कूट कर भरी हुई है। उसके इसी चरित्र के कारण ये कहानी हमें प्रिय है, ठीक है। तो ये पूरी कहानी यहीं पर फिनिश होती है। मतलब इसमें क्या था, देखो एक बहादुर था, बारह से तेरह साल का लड़का जो अपने माता के दुर्व्यवहार से तंग आकर शहर चलाता है। दूसरी ओर निर्मला है, लेखक की पत्नी, अमरकांत जी की पत्नी निर्मला, वो अपने रिश्तेदारों के यहां नौकर द्वारा जुटाई गई सुविधा को देखकर वो भी एक नौकर रखना चाहती है। उधर बहादुर आया, उधर निर्मला थी। फिर निर्मला ने बहादुर को देखा और अपने यहां काम पर रख लिया। पहले निर्मला और उसके परिवार वालों ने बहादुर के साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया, बाद में उसके साथ कठोरता बरतने लगे, उसके साथ गाली गलौज की गई, मारपीट की गई। चलो तब तक ठीक था, लेकिन उसके साथ उसके ऊपर झूठी चोरी का इल्जाम भी लगाया गया। अब क्या होता है, बहादुर बहुत तंग आ गया, वो घर छोड़ के चला गया। अब सारे लोग निर्मला के पूरे परिवार वाले उसको ढूंढते हैं, लेकिन वो नहीं मिलता है। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। और अब वो सोचते हैं मिल जाता अगर तो उसको अच्छा व्यवहार करते, उससे प्यार करते, लेकिन ऐसा नहीं होता। बहादुर में भी स्वाभिमान की भावना कूट कूट कर भरी है और सहनशीलता की भावना भी कूट कूट कर भरी है। बहादुर भी सोच रहा होगा अपने घर पर ही हम अच्छे थे, अपने लोग जो होते हैं वो अपने ही होते हैं और जो पराये होते हैं वो पराये ही होते हैं। जो अपने पास है वो अपना है, बाकी सब सपना है। तो आज की जो क्लास है वो इन्हीं लाइनों के साथ पूरी होगी, खत्म होगी। तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे ही मैं आपको क्लासेस प्रोवाइड कराता कराता रहूंगा, टेंशन मत लेना। मिलेंगे हम, क्योंकि हम कभी छोड़ के नहीं जाएंगे। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।